So hello everyone Rama steel में आप देखेंगे यहाँ पर एकदम से पहले तो यहाँ पे गिरावट ही चल रही थी सुबह से मार्केट में बट एकदम से इस शेयर में तेज़ी देखने को मिल गई है। सो, इस वीडियो में बताऊंगी मैं क्या वो न्यूज़ है जिस कारण इसमें तेज़ी देखने को मिली है और ये भी बताऊंगी क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। सो, पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा बट उससे भी पहले आप लोग हमारा whatsapp group ज्वाइन कर सकते हैं लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर दिया था हमने महिंद्रा एंड महिंद्रा का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पर directly चलते हैं news पर। तो आप देखेंगे जस्ट ये अपडेट हुई है ये news यहाँ पर अभी आई है ये दो बजकर उनपचास मिनट के अंडर यहाँ पर ये news आई है। तो यहाँ पर ये एक कंपनी को एक्वायर करने वाले हैं, ऑरम ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की ये कंपनी है। सो यहाँ पर जो ये एक्वायर करेंगे तो ये जो एक्वायर करेंगे ये इन्होंने प्रपोजल रखा है फाइव करोड़ का यहाँ पर प्रपोजल रखा है, इतने में ये कंपनी को एक्वायर करेंगे और इस कंपनी से ये green energy and renewable energy से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पर हो सकती है, ये काम आएगी, मतलब यहाँ पर इस फील्ड में ये कंपनी काम करती है। सो इस फील्ड में ये Rama Steel इस फील्ड में मतलब इसको एक्वायर कर रही है। तो ऐसे में ये एक अच्छी news देखने को मिल रही है, जिस कारण इस शेयर में आप देखेंगे एकदम से तेज़ी देखने को मिली है। इसके प्राइस अप ट्रेंड मूवमेंट अभी आप देख रहे हैं, वैसे तो डाउन आ गया है बट अभी इस शेयर में अप ट्रेंड मूवमेंट देखने को मिला था थोड़ा बहुत, ठीक है। आगे बताती हूँ मैं क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, बट प्रीवियस रिटर्न्स देखते हैं हम पहले। सो फाइव डेज़ में ठीक ठाक ही रिटर्न्स थे, पॉजिटिव रिटर्न्स थे। वन मंथ में देखा जाए सो वन मंथ में भी बढ़िया रिटर्न्स हैं थर्टी एट परसेंट। और पास्ट सिक्स मंथ में यहाँ पे यहाँ पर ज़्यादा खास तो नहीं है रिटर्न्स। ईयर टू डेट में देखा जाए सो ईयर टू डेट में भी ज़्यादा खास रिटर्न्स नहीं है, twenty percent only. One year में आप देखेंगे वन ईयर में ट्वेंटी फोर परसेंट रिटर्न्स हैं और फाइव ईयर्स में वैसे बढ़िया रिटर्न्स दिए इसने eighteen hundred forty two percent. All time में ऑल टाइम में भी ठीक ठाक ही रिटर्न्स हैं, बट फाइव ईयर में इसने बहुत बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं। वन ईयर में तो ज़्यादा खास नहीं दिए हैं। फाइव डेज़ में इसने वन मंथ में गाइज वन मंथ में इसने ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स दिए हैं एंड फाइव ईयर में बहुत बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं, ठीक है। सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी आप लोग इस स्टॉक में होल्डिंग का सोच सकते हैं, बट ज़्यादा क्वांटिटी भी मत लीजिएगा, अपने ओन रिस्क में कुछ क्वांटिटी ले सकते हैं आप लोग। सो वीकली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ मैं आपको, मुझे जहाँ तक लग रहा है कल यहाँ पर इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। आज तो यहाँ पर मार्केट क्लोज ही होने वाला है, तो अभी इम्पैक्ट देखने को नहीं मिल रहा इतना और ऊपर से मार्केट में भी गिरावट देखने को मिल रही है, सो जिसके कारण यहाँ पे भी नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। बट यहाँ पर अगर बात करूँ मैं कल ही अगर 14.45 के डाउन क्लोजिंग देता है तो तब यहाँ पर गिरावट की और पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्योंकि वीकली टाइम फ्रेम में मैं ये बता रही हूँ। यहाँ पर कल फ्राइडे है तो कल अगर गिरावट होती है, क्लोजिंग यहाँ पर अगर ये 14.45 के डाउन देता है तब यहाँ पे 13.10 के अराउंड इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है। बाकी रेजिस्टेंस की बात करें अगर अगर ये 15.34 के अबाव सस्टेन करे तो तब ये 16.95 के अराउंड 16.80 के अराउंड कह सकते हैं हम यहाँ पर जाता हुआ दिख सकता है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में, बाकी बेटर रहता है पेनी स्टॉक में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट मत कीजिएगा। न्यूज़ के चलते अप ट्रेंड मूवमेंट या डाउन ट्रेंड देखने को मिल सकता है। बेटर रहेगा लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से कुछ क्वांटिटी होल्ड करने का आप लोग सोच सकते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। Thanks for watching this video.